राजस्थान ardhvaarshik परीक्षा 2022-23 कक्षा 8 विषय हिंदी। आज हम कक्षा 8वीं के हिंदी विषय का पेपर सॉल्व करेंगे जो अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र है। आपकी कक्षा 8 की अर्धवार्षिक परीक्षाएं शुरू हो चुकी है पूरे प्रदेश भर में। आपके पेपर स्कूल से भी बनेंगे और कुछ पेपर बाहर से भी आएंगे। आपके जो पेपर होंगे वो किस तरीके से आएंगे, पैटर्न किस प्रकार से रहेगा, वो आज की वीडियो में बताएंगे कि क्या कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपके पेपर में पूछे जाएंगे। तो आप एक बार इस वीडियो को एंड तक देखें, आपको आंसर सहित हम सभी प्रश्नों के उत्तर बताते जाएंगे और जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनको आपको क्लियर समझाते जाएंगे। तो आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए। ऐसा नहीं कि पेपर ये का ये आएगा, सेम ये का ये नहीं आएगा, पेपर का पैटर्न रहेगा और पेपर में जो प्रश्न होंगे वो इंपॉर्टेंट है, वो आप वो सारे प्रश्न आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं कि ये का ये पेपर आएगा। आप पूर्णांक पर ध्यान नहीं दें, पूर्णांक आपके 50 में से पेपर होगा। चलिए पेपर को स्टार्ट करते हैं। जिसमें पहला प्रश्न पूछा है कि कवि को ऐसा विश्वास क्यों है कि उसका अंत कभी नहीं होगा। कभी नहीं होगा अंत से ये कविता से आया ये प्रश्न कि कवि को ऐसा विश्वास क्यों है कि उसका अंत कभी नहीं होगा। इसका उत्तर किस तरीके से होगा कि कवि को ऐसा विश्वास इसलिए है, उत्तर कैसे लिखना है, कवि को ऐसा विश्वास इसलिए है क्योंकि अभी उसके मन में नया जोश व उमंग है, नया जोश व उमंग है उसके मन में। अभी उसे काफ़ी नवीन कार्य करने हैं, काफ़ी नए कार्य करने हैं और वह युवा पीढ़ी को आलस्य की दशा से उभारना चाहता है, यानी आलस्य है वो दूर करना चाहता है युवा पीढ़ी का, इसलिए है वो उसका अंत है वो कभी नहीं होगा। इसलिए उसे ऐसा विश्वास है कि अभी उसके मन में नया जोश और उमंग है, इसलिए उसका अंत है वो अभी नहीं होगा। नेक्स्ट प्रश्न ये वेरी इंपॉर्टेंट है कि वस्तु विनिमय क्या है, विनिमय की प्रचलित पद्धति क्या है। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वस्तु विनिमय को हम समझे तो वस्तु विनिमय से तात्पर्य है कि लेन देन के लिए रुपए पैसों के स्थान पर एक वस्तु का दूसरी वस्तु के क्रय विक्रय करना। मतलब पौराणिक काल जो पहले हम जैसे कि पहले की बात करें तो पहले लोग एक दूसरे से जो वस्तु लेते थे वो वस्तु के बदले वस्तु लेते थे। अभी क्या हम पैसे देकर कोई भी वस्तु खरीदते हैं, लेकिन पहले क्या होता था कि घर एक दूसरे के घर में जो वस्तु कम होती थी तो वो वस्तु के बदले वस्तु लेते थे, पैसा पैसे का सिस्टम नहीं था पहले। अभी यह हम पैसे देकर कोई भी वस्तु खरीदते। ये तो हो गया वस्तु विनिमय, यानी कि लेन देन के लिए रुपए पैसों के स्थान पर वस्तु के बदले वस्तु को क्रय विक्रय करना। जिस तरह से बदलू लाख की चूड़ियों के स्थान पर अनाज व कपड़े लिए करता था, वस्तु विनिमय की पद्धति गांव में प्रचलित है, अभी भी ये प्रचलित है गांव में। यहाँ लोग अन्न के बदले अन्य किसी भी खाने पीने के वो कपड़े वस्तु के आदान प्रदान करता है, यानी कि अन्न के बदले हम कम किसी भी कपड़े खाने पीने जो भी है उसका आदान प्रदान करते रहते हैं। गाँव में ये अभी भी थोड़ी बहुत प्रचलित है ये प्रणाली।
तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए। फिर नेक्स्ट है आपको तीसरा प्रश्न है, गजब हो गया, ऐस लेखक बोल रहा है गजब हो गया, ऐसी बस अपने आप चलती है, लेखक को ये सुनकर हैरानी क्यों हुई? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब देखिए लेखक को ये हैरानी क्यों हुई कि गजब हो गया, ऐसी बस तो अपने आप चलती है। देखिए हैरानी क्यों हुई लेखक के अनुसार हम देखें तो लेखक को ये सुनकर हैरानी इसलिए हुई कि देखने में वह बस अत्यंत पुरानी और खटारा सी लग रही थी। यह देखकर विश्वास नहीं हो पा रहा था कि ये सफ़र तय कर सकेगी। इस तरीके से वो खटारा और बिल्कुल भंगार एक तरीके से थी, पुरानी बस थी, टूटी फूटी। तो ये देखकर विश्वास, लेखक को विश्वास नहीं हो रहा था कि ये अपना सफ़र कैसे तय कर सकेगी। इस तरीके से लेखक को ये सुनकर हैरानी हो रही थी। नेक्स्ट प्रश्न है जो वेरी इंपॉर्टेंट है कि कवि ने अपने जाने, अपने कवि ने अपने आने को उल्लास और जाने को आंसू बनकर बनकर बह जाना क्यों कहा है? देखिए प्रश्न क्या है, कवि ने अपने आने को उल्लास और जाने को आंसू बनकर बनकर बह जाने को क्या कहा है? वेरी इंपॉर्टेंट है। प्रश्न के आंसर को देखिए तो देखिए कवि ने अपने आने को उल्लास इसलिए कहा है क्योंकि वह जहां भी जाता है लोगों को खुशियों का संदेश देता है, जिससे लोगों को अपने दुख भूल, लोगों को खुशियों का संदेश देता है, जिससे लोगों को अपने दुख है, दुख को भूलने का अवसर मिल जाता है। यानी कि कवि है वो जाने के जा, जा, जाने के उल्लास से लोगों की खुशियों को संदेश देता है और उनके दुखों को भुला देता है। फिर देखिएगा कवि ने आने के आंसू बहकर बह जाना इसलिए कहा है क्योंकि उसके जीवन में आई खुशियां सिरकार तक नहीं रह पाती थी। उसके जीवन में जो खुशियां आती थी वो सिरकार तक नहीं रह पाती थी। इस तरीके से इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपको पांचवा है, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि पत्र जैसा संतोष फोन या एसएमएस का संदेश क्यों नहीं दे सकता। जैसे पहले पुराने जमाने में हम पत्र भेजते थे, लेकिन अब तो डायरेक्टली फ़ोन पर बात कर सकते हैं, एसएमएस के जरिए, संदेश के जरिए बात कर सकते हैं। तो देखिए पत्र जैसा जो संतोष होता था वो एसएमएस और फ़ोन के जरिए नहीं दे सकता। तो किस तरीके से नहीं हो इसका आंसर देखिए तो देखिए क्योंकि फ़ोन एसएमएस द्वारा केवल कामकाजी बातों को संक्षिप्त रूप से व्यक्त करता है। फ़ोन होता है वो कामकाजी बातों को संक्षिप्त में व्यक्त करता है और पत्रों द्वारा हम अपने मनोभावों को खुलकर व्यक्त कर सकते हैं। अपने दिल में क्या बात है वो हम खुलकर पत्रों से, पत्रों में लिखकर आप आसानी से मनोभावों को खुलकर व्यक्त कर सकते हैं। उससे आत्मीयता झलकती है, इन्हें अनुसंधान का विषय भी माना जा सकता है। इस तरीके से इसका आंसर हो जाएगा। प्रश्न है छठा कि पक्षी और बादल में छिट्टियों में पेड़ पौधे पानी और पहाड़ क्यों पड़ जाते हैं? तो देखिए इसका आंसर देखिए तो पक्षी और बादल में जो छिट्टियों जो छिट्टियों में पेड़ पौधे और पानी पहाड़ होते हैं वो भगवान के भेजे एकता और सद्भावना के संदेश को पढ़ पाते हैं। इस पर हम अमल करते हैं। नदियाँ समान भाव से सभी लोगों में अपने पानी को बांटती है। पहाड़ भी समान रूप से सबको साथ खड़ा होता है, सबके साथ खड़ा होता है पहाड़, और पेड़ पौधे समान भाव से अपने फूल और अपने फल और सुगंध को बांटते, कभी भेदभाव नहीं करते। इन तरीके से इनकी भावनाओं को व्यक्त किया गया है, तो आप इसको समझ सकते हैं किस तरीके से ये तीनों काम करते हैं। जिसमें देखिए बादल हो गया, पेड़ हो गया, पानी, पेड़ पौधे वगैरह, बादल, इस तरीके से पक्षी वगैरह। फिर नेक्स्ट है कि दोषों का पर्दाफाश करना कब बुरा रूप से ले सकता है। दोषों का पर्दाफाश करना कब बुरा रूप से ले सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। देखिए इसमें क्या होता है कि दोषों का पर्दाफाश करना तब बुरा रूप ले सकता है जब हम किसी के आचरण को गलत पक्ष को उद्घाटित करते हैं। उद्घाटित का मतलब मतलब समान रूप से मानते हैं जब किसी के गलत आचरण होता है वो उद्घाटित करते, उसमें रच जाते, उसमें शामिल हो जाते, हमारा दूसरा को अपना कर्तव्य मान लेना सही मान सही नहीं है। मतलब किसी के आचरण को गलत पक्ष से उद्घाटित करके वो उसमें रच जाने की बात हम नहीं करना है। इस तरीके से इसका आंसर समझ सकते हैं आप, किताब से भी स्पष्ट कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, ये आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। देखिए चिड़िया चोंच में तिनका दबाकर उड़ने की तैयारी में क्यों है, वह तिन वह तिनकों का क्या करती होगी, लिखना है आपको। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि चिड़िया अपनी चोंच में तिनका दबाकर उड़ने की तैयारी में है क्योंकि सूरज डूबने का समय हो चुका है। उसके डूबने से पहले चिड़िया अपने लिए घोंसला बनाना चाहती है, अपने लिए घोंसला बनाना बनाना अपने लिए घोंसला बनाना चाहती है रहने के लिए, और सूरज डूबने का समय हो चुका है तो वह तिनकों से अपने लिए घोंसला तैयार कर उसमें अपने बच्चों के साथ रहेगी। घोंसला उसके परिवार की सुरक्षा प्रदान करता है। इस तरीके से इसका आंसर आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न नौ नंबर की कामचोर जो कहानी आपके हिंदी की पाठ्य पुस्तक में, वो आपको क्या संदेश देती है, वो उससे क्या संदेश मिलता है। तो देखिए कामचोर कहानी का संदेश देती है, उत्तर उसका क्या रहेगा, हास्य प्रधान कहानी है ये, किस तरीके का हास्य प्रधान कहानी है। ये कहानी संदेश देती है कि बच्चों को बच्चों को घर के कामों से अनभिज्ञ नहीं होना चाहिए, आपको काम करना चाहिए, घर का काम भी आपको करना चाहिए। अरे घर के कामों से बच्चों को अनभिज्ञ नहीं होना चाहिए, काम थोड़ा बहुत करना चाहिए, उन्हें उनके स्वभाव के अनुसार उम्र और रुचि ध्यान में रखते हुए काम करना चाहिए। उनका स्वभाव स्वभाव कैसा है और उनकी रुचि क्या, उम्र कितनी है, उसके अकॉर्डिंग आपको घर का काम भी थोड़ा बहुत करना चाहिए, हेल्प करनी चाहिए मम्मी पापा की, इस तरीके से। तो इससे हमें ये शिक्षा मिलती है कि बच्चों को घर के कामों में अनभिज्ञ नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट पूछा है कि सुदामा की दीन दशा देखकर श्री कृष्ण की क्या मनोदशा हुई, अपने शब्दों में आपको लिखना है। जो जो भी सुदामा और श्री कृष्ण के बीच में जो भी मनोदशा उत्पन्न हुई तो वो आपको देखकर लिखना है। देखिए चलिए हम आपको बता दें किस तरीके से होगा इसका। सुदामा की दीन दशा को देखकर श्री कृष्ण अत्यंत दुख हुआ, उनको अत्यंत दुख हुआ। दुख के कारण श्री कृष्ण के आंखों से आंसू धारा बहने लगी। आंसू धारा यानी कि आंखों से आंसुओं की नदियां बहने लगी, धाराएं बहने लगी। उनकी सुदामा के पैरों को धोने के लिए पानी मंगवाया, परंतु उनकी आंखों से इतने आंसू निकलने की उन्हें आंसू सुदामा के पैर ही धुल गए। यानी कृष्ण की आंखों से इतने आंसू आंसू बाहर नहीं, आंसू आने लगे, बहने लगे, आंसू की धारा बहने लगी, उससे सुदामा के पैर ही धुल गए, इतने मतलब आंसू आने लगे श्री कृष्ण से। तो इस तरीके से आप इनका वर्णन कर सकते हैं सुदामा और श्री कृष्ण के मिलन दीन दशा को देखकर। नेक्स्ट प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट है कि बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध कहाँ से किया था, लिखना। वेरी इंपॉर्टेंट, आपको आता होगा शायद। बिलवासी जी था, बिलवासी जी ने लाला जाऊलाल की मदद करने के लिए अपनी पत्नी की जो संदूक होती है, संदूक से चोरी करके रुपयों का प्रबंध किया था। संदूक, अपनी पत्नी की जो संदूक से चोरी करके रुपयों का प्रबंध इन्होंने किया था। इस तरीके से इसका आंसर आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट है कि क्रिया किसे कहते हैं, उदाहरण देकर आपको समझाना है, क्रिया की परिभाषा लिखनी और उसका एग्जाम्पल उदाहरण आपको देना। चलिए क्रिया की परिभाषा देखते हैं हम। हाँ, क्रिया की परिभाषा देखें तो ऐसे शब्द जो हम किसी काम के करने या होने का बोध कराते हैं, अर्थात किसी काम का करना या होना पाया जाता है उसे हम क्रिया कहते हैं। वे शब्द क्या कहलाते हैं, क्रिया। किसी काम का करना या होना पाया जाता है, यानी क्रिया का जैसे एग्जाम्पल देखें तो किसी काम का करना है, जैसे कि उसका उस सेंटेंस उस वाक्य में अगर किसी कार्य हो रहा, कोई कार्य हो रहा है तो वो आपकी क्रिया हो गई। किसी काम का करना या होना पाया जाता है उसे क्रिया कहते हैं। जैसे पढ़ना एक कार्य हो गया, लिखना एक कार्य हो गया, खाना पीना दौड़ना सोना आदि, ये सब कार्य हो गए। तो किसी काम का करना या होना पाया जाता है उसे हम क्रिया कहते हैं। नेक्स्ट है कि आपने आठवीं कक्षा उत्तीर्ण कर ली तथा नौवीं कक्षा में प्रवेश लेना चाहते हैं। आपके विद्यालय के प्रधानाध्यापक जी को स्थानांतरण प्रमाण पत्र टीसी हेतु एक प्रार्थना पत्र लिखना है। यानी कि आपने आठवीं कक्षा को उत्तीर्ण कर लिया, पास कर लिया, और अगर आपको कक्षा नौवीं में प्रवेश लेना है नेक्स्ट ईयर किसी बाय the way किसी अलग स्कूल में, तो अपने विद्यालय के प्रधान जो अध्यापक है उससे स्थानांतरण प्रमाण पत्र यानी कि ट्रांसफर सर्टिफिकेट टीसी हेतु प्रार्थना पत्र लिया। आपको टीसी प्राप्त करनी है तो आपने जो जो विद्यालय में पढ़ रहे थे उससे आपको टीसी प्राप्त करनी है तो उस विद्यालय के प्रधान अध्यापक को आपको एक एप्लीकेशन, आपको स्थानांतरण प्रमाण पत्र लिखना है, तो आप बिल्कुल लिख सकते हैं। टीसी प्राप्त करने हेतु आप प्रमाण पत्र लिख सकते हैं, प्रार्थना पत्र आपको लिखना है, बिल्कुल ईजी आप लिख सकते हैं आसानी से। फिर आपको निबंध लिखना है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पे, वेरी बिल्कुल ईजी है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बहुत नॉर्मली ये पूछा जाता है, हर बार पूछा जाता है, तो निबंध आप लिख सकते हैं आसानी से। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, चौदह नंबर क्वेश्चन और तेरह नंबर क्वेश्चन आसानी से इसको कर सकते हैं आप। तो यही आपका पूरा हिंदी का पेपर था जो हमने आपको पूरा सॉल्व करवा दिया अच्छे से। हम आपने हमें आपको समझा दिया किस तरीके के प्रश्न है। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आपके पेपर में आपको देखने को मिलेंगे, हंड्रेड परसेंट मैं कह रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट आपको इसमें से बहुत सारे प्रश्न देखने को मिलेंगे। चौदह प्रश्न, चौदह में से बहुत सारे, चौदह में से दस प्रश्न ऐसे रहेंगे जो आपके पेपर में आएंगे। एक बार इस पेपर को आप अच्छे से पढ़कर जाए, अच्छे से इन सभी के आंसर देख कर जाए, इस वीडियो को अच्छे से दो बार देखें, पेपर देखकर आए, फिर हमारे चैनल पर आप विजिट करके देखें कि हमारे पेपर से बता, बताए हुए प्रश्न कितने सही हुए और कितने आए या कितने नहीं आए, फिर देखना।
तो इस पेपर का पीडीएफ मैं अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में डाल दूंगा, तो पेपर का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे सारे और भी वीडियोस पेपर पान और भी सब्जेक्ट के पेपर वाले वीडियो पाना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हम आगे भी आपके लिए वीडियो लेकर आते रहेंगे, तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।